हे गाइस, कैसे आप सब? मैं हूं निखिल और आप सभी का स्वागत है आज के इस नए वीडियो में। सो, चार महीनों के ब्रेक के बाद I am back on YouTube. अब चार महीने मैं कहाँ पे था, मैं क्या कर रहा था, मैंने वीडियोस क्यों नहीं डाले, I know आपके मन में बहुत सारे सवाल होंगे, बट उन चीज़ों को हम किसी और वीडियो में डिस्कस करेंगे। आज के वीडियो में हम बात करेंगे photoshop 2025 के न्यू अपडेट्स के बारे में, और शायद तक आपने यूट्यूब पर ऑलरेडी इन अपडेट्स के बारे में वीडियोस देखे होंगे, तो मैंने सोचा क्यों ना मैं भी इन्हें टेस्ट करूं और अपना ओपिनियन आपके साथ शेयर करूं। तो बिना कोई टाइम वेस्ट किए चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। ऑलराइट, तो यहाँ पर है हम लोग photoshop के अंदर और यहाँ पर है सबसे पहला एग्जाम्पल जहाँ पर हम टेस्ट करेंगे photoshop का नया फाइंड डिस्ट्रैक्शन वाला फीचर, जहाँ पर हमें दो ऑप्शन मिलते हैं, that is wires and cables and people. So one click में हम लोग wires और cables को निकाल सकते हैं और पीपल लाइक पब्लिक को हम लोग निकाल सकते हैं, and these are editable as well. तो देखते हैं ये क्या सारी चीज़ें हैं। तो सबसे पहले हम लोग एक न्यू लेयर क्रिएट करेंगे और मेक श्योर करना है कि सैम्पल ऑल लेयर ये चेक्ड ऑन हो, अगर ऑफ होगा तो इसे ऑन कर देना, बाय डिफ़ॉल्ट ऑन ही होगा। और यहाँ पर हमें मोड मिल जाता है, यहाँ पर तीन ऑप्शन है, ऑटो, generative ai ऑन या generative ai ऑफ। इसका मतलब क्या है कि जब ये ऑटो पे होगा और जब हम इन सारे cables को रिमूव करेंगे, अगर हम इसे ऑटो पे रखेंगे तो ये हो सकता है कि शायद थोड़े बहुत generative ai को यूज़ करे टू फिल अप दो स्पेसेस जब ये wires को रिमूव करेगा। अगर हम इसे ऑन रखते हैं तो ये हमेशा यूज़ करेगा और अगर हम इसे ऑफ रखते हैं तो ये कभी नहीं यूज़ करेगा। ऑफ रखने का रिजल्ट बहुत ही ज़्यादा बेकार आता है इन माई एक्सपीरियंस, तो मैं हमेशा इसे ऑटो पे ही रखता हूँ। एंड फिर हम यहाँ पर जाकर क्लिक करेंगे find distractions and wires and cable. अब सबसे बेस्ट चीज़ मुझे इस फीचर की ये लगती है कि ये बहुत ज़्यादा फास्ट है। आई थिंक हार्डली आठ से दस सेकंड लेगा ये सारी चीज़ों को रिमूव करने में। और ये जो एग्जांपल है ये काफ़ी टफ एग्जांपल है, मतलब बहुत सारे wires थे, but as you can see इसने काफ़ी अच्छा काम किया है। यहाँ पर थोड़े बहुत चीज़ें रह गई है, but this can be fixed using the remove tool, क्योंकि Remove Tool भी काफ़ी ज़्यादा अभी एडवांस हो गया है, काफ़ी बेटर रिजल्ट्स हमें देता है। तो जैसा कि देख सकते हो, this is before and after, काफ़ी wires इसने रिमूव किए हैं। अगर आप लोग मुंबई में रहते हो तो आपने देखा होगा कि जब भी हम street photography करते हैं wires सबसे बड़ी दिक्कत बन जाती है। तो ये फीचर मुझे बहुत ज़्यादा सही लगा कि अगर आप फ़ोटो वगैरह निकालते हो, wires आ गए, जो कि मुंबई में इंडिया में रहोगे तो आएंगे ही, तो उन्हें रिमूव करना काफ़ी ज़्यादा ईजी हो जाता है। So this is before, this is after. और अगर आप ये छोटी-छोटी चीज़ें फिक्स करना चाहते हो तो वो भी बहुत ईजी है, आपको बस इन दोनों लेयर्स को मर्ज कर देना है कंट्रोल ई प्रेस करके।
Remove tool select करना है और सिंपली आप जाके इस तरीके से चीज़ों को रिमूव कर पाओगे। अब क्योंकि Remove Tool भी काफ़ी बेटर कर दिया है अडोबी ने photoshop 2025 के साथ, तो चीज़ें रिमूव करना और भी ज़्यादा आसान हो गई है। So you can clean up this and मैं रिकमेंड नहीं करूँगा ऐसी इमेज आप यूज़ करो, ये तो बस आपको एक एग्जांपल दिखाने के लिए मैंने इतनी हैवी इमेज ली थी जहाँ पर इतने सारे wires थे। सो या it it gets the job done basically. तो चलिए और एक एग्जांपल ट्राई करते हैं। मेरे पास और एक फाइल है यहाँ पर और इसमें wires काफ़ी ज़्यादा है और सिर्फ wires ही नहीं, इसमें मतलब इस तरीके से पूरा गुच्छा का गुच्छा बना हुआ है। इस फोटो को मैं मैनुअली फिक्स करने के बारे में सोच भी नहीं सकता, मतलब इसमें इतने ज़्यादा wires है। अगर सोचो इसे अगर हम मैनुअली करने बैठे तो कितना ज़्यादा टाइम लग जाएगा, मतलब सोचने में भी डर लग रहा है। तो चलिए इसे टेस्ट करते हैं। ये again we are pushing this feature to the extreme with this example, so let's try this out. एक न्यू लेयर क्रिएट करेंगे, यहाँ पर जाकर Remove Tool सिलेक्ट करेंगे, find distractions and wires and cables. तो ये काफ़ी हैवी इमेज है, देखते हैं कि इससे कितना टाइम लेता है। और मैं मैं ये रियल टाइम में रख रहा हूँ, कोई भी फास्ट फॉरवर्ड नहीं कर रहा हूँ, ताकि आपको एग्जैक्टली पता रहे कि कितना टाइम जाता है इन चीज़ों को फिक्स करने में, which is like a snap. बहुत ज़्यादा टाइम तो नहीं लिया, बट अगेन ये जो इमेज थी वो काफ़ी हैवी थी। तो यहाँ पर आप देख सकते हो इस वाले एरिया में इसने पूरा हक दिया है। बट जो ये वाले एरियाज़ हैं ना जहाँ पर डिटेल्स थे, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो ये बिल्डिंग के ऊपर जो wires थे, इसे इसने बहुत अच्छी तरीके से फिक्स किया है। स्पेशली ये वाला एरिया देखना जहाँ पर ये मोटा सा वायर है, तो आप देख सकते हो यहाँ पर इसने रीबिल्ड जो किया है वो काफ़ी अच्छा किया है। So this feature has really impressed me I think, and one of the most useful feature मुझे लगता है, स्पेशली अगर आप एक फोटोग्राफर हो तो आपको ये बहुत ज़्यादा काम आएगा। But again this is again pushing it to the extreme. Just to give you guys an example, अगर आप फिक्स करना चाहो तो ऐसे छोटे मोटे फिक्सेस आप अपने फ़ोटोज़ में कर सकते हो, which use to take a lot of time before. Next जो फीचर है जिसके बारे में हम बात करेंगे वो है पीपल के बारे में। बहुत बार होता है कि हम लोग किसी अच्छे से लोकेशन पे जाते हैं, किसी मॉन्यूमेंट के साथ फ़ोटो निकालना चाहते हैं या मॉन्यूमेंट का फ़ोटो निकालना चाहते हैं, बट क्योंकि वो एक टूरिस्ट प्लेस है या पब्लिक प्लेस है, वहाँ पर बहुत सारे लोग होते हैं, तो हमारे पास ऑप्शन तो नहीं है कि हम लोगों को हटा पाए, तो हम उन्हीं के साथ एक फ़ोटो खींच लेते हैं और फिर बाद में photoshop पे ट्राई करते हैं उन्हें फिक्स करने का। उससे photoshop ने बहुत ज़्यादा ईजी कर दिया है। तो अगर मैं जाऊँ फिर से Remove Tool में फाइंड डिस्ट्रैक्शन और यहाँ पर पीपल या पब्लिक, बनता है कि पब्लिक, सो पीपल पे जाऊँ, क्लिक करूँ, इन अ स्नैप ये सिलेक्शन बना लेगा। अब यहाँ पर एक चीज़ क्या है, अगर मान लीजिए इसने किसी पर्सन को सिलेक्ट नहीं किया है या किसी ऐसे को सिलेक्ट कर, कर लिया है जिसे मैं नहीं चाहता कि ये सिलेक्ट करे। फॉर एग्जांपल मान लीजिए ये मेरा दोस्त है, मैं नहीं चाहता कि ये इसे रिमूव करे, मैं ऑल्ट प्रेस करूँगा और इससे डी सिलेक्ट कर सकता हूँ इस तरीके से, ठीक है, ताकि मैं चाहता हूँ कि ये इससे ना सिलेक्ट करे, बाकी इन सारी जो पब्लिक है इन्हें रिमूव कर दे। तो हम सिलेक्शन को भी थोड़ा अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। एंड फिर मैं क्लिक करूँगा ओके पर।
It's gonna take a few seconds. और इसमें आई थिंक थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लेता है, थोड़े से ज़्यादा सेकेंड्स लेता है to fix the areas. Usually जो wires वगैरह था उसमें ten to eight to ten second maximum, इसमें I think it's around ten to twenty seconds maximum जो मैंने एक्सपीरियंस किया है इस वाले टूल के साथ। तो जैसा कि देख सकते हो रिजल्ट बहुत ज़्यादा अच्छे है, मतलब स्पेशली यहाँ पर आप देखो तो यहाँ पर ज़्यादा डिटेल्स थे भी नहीं, क्योंकि ये जो कपल है वो यहाँ पर खड़े हैं, तो पीछे का जो मॉन्यूमेंट है वो दिख नहीं रहा है। तो इसने इतना बड़ा सा चंक अपने आप से फिक्स कर लिया है जो कि डिटेल्स में, मतलब डिटेल भी बहुत ज़्यादा अच्छे है। So this is a really useful feature and you can see हमने इसे डीसिलेक्ट किया था तो ये सिर्फ एक बंदा ही है यहाँ पर, and this is before and after, super amazing. अब मैं यहाँ पर और एक एग्जांपल दिखाना चाहता हूँ, स्पेशली दिस वन. यहाँ पर क्या है कि बहुत ज़्यादा लोग हैं और जो लोग हैं उन्होंने इमेज का एक काफ़ी अच्छा सा चंक कवर किया हुआ है। तो यहाँ पर मैं दिखाना चाहता हूँ कि अगर मैं इस टूल को सिलेक्ट करूँ, न्यू लेयर क्रिएट करके पीपल, तो ये काम नहीं करेगा। अगेन मैं अगर क्लिक करूँ ये काम नहीं करेगा। द रीज़न इज़ अगर आपका जो इमेज है उसका मेन सब्जेक्ट ही लोग है, जैसे कि इस इमेज में जो लोग है वो इस इमेज के almost ten to fifteen percent of the area cover कर रहे हैं, तो वो काम नहीं करेगा। और यहाँ पर जो हमारा पहला एग्जाम्पल था, यहाँ पर ये जो लोग हैं ये almost I think one to five percent के बीच में एरिया कवर कर रहा है इस पूरे इमेज का, तो इसलिए इसने यहाँ पर काम अच्छे से किया। बट अगर आप ऐसे इमेज लेते हो जहाँ पर आपका मेन सब्जेक्ट ही लोग है, जैसे लोग फोकस में है प्रॉपरली अच्छे से, तो इस ऐसे सिनेरियोज में ये काम टूल नहीं करेगा। तो ये कुछ बाउंड्रीज़ है जो आपको ध्यान में रखनी है जब आप इस सारे फीचर्स को ट्राई करो। अब नेक्स्ट जो फीचर है जिसके बारे में बात करना चाहूँगा, which is generative tool with the Firefly model three. पहला जो Generative Fill था वो मॉडल वन पे काम कर रहा था, अब ये मॉडल थ्री पे अपग्रेड हो चुका है। सो जो जनरेशन्स है वो थोड़े से बेटर हमें देखने मिल जाते हैं। स्पेशली आपको याद है जब generative ai लॉन्च हुआ था तो सबसे पहला फीचर मैंने देखा था, बहुत सारे लोग यूज़ करके उसका जो वीडियोज़ अपलोड कर रहे थे, विच इज़ कि कपड़े चेंज कर पा रहे थे। तो वो उसी को हम लेते हैं, उसी को ट्राई करते हैं। तो यहाँ पर जाकर मैं लासो टूल सिलेक्ट करूँगा और एक मैं सिलेक्शन बना लेता हूँ इस बंदे का। ओके, बहुत ही रफ सा सिलेक्शन, एंड मैं यहाँ पर टाइप कर देता हूँ loose T shirt and shorts. Let's see what we get. Click on generate and there you go. Results काफ़ी अच्छे लगे मुझे, स्पेशली डिटेल देख सकते हो। ये सेकंड वाला तो बहुत सही लग रहा है, लाइटिंग वगैरह भी सही है। फिंगर्स के साथ अभी भी ये थोड़े से स्ट्रगल करता है generative AI, but I think overall it's much better as compare to previous version. काफ़ी अच्छे रिजल्ट्स हमें देखने मिले हैं। अगर अगेन अगर आप सेटिस्फाइड नहीं हो रिजल्ट के साथ, आप फिर से जनरेट पे क्लिक करो, हमें और ऑप्शंस देखने मिल जाएंगे। But this is just to give you an example कि पहले का जो generative ai था with the Adobe Firefly model one, अब ये मॉडल थ्री पे काम कर रहा है, तो थोड़ा सा और अपग्रेड हो चुका है, रिजल्ट्स थोड़े और अच्छे आपको देखने मिल जाएंगे। सो या this is really nice, मतलब ये तो यूजेबल है भाई, इसे मैं यूज़ कर सकता हूँ किसी भी आ, कुछ भी डिज़ाइन अगर मुझे करना हो तो ये यूज़ किया जा सकता है, ये बिल्कुल नहीं यूज़ कर सकते। बट कुछ कुछ रिजल्ट्स है जो काफ़ी अच्छे हैं, सो लाइक दिस वन, तो पहले के कंपेयर में काफ़ी ज़्यादा बेटर हमें रिजल्ट्स देखने मिलते हैं। नेक्स्ट जो फीचर है जिसके बारे में बात करना चाहता हूँ वो है Generative Workspace. तो अगर आप जाएंगे एडिट में, यहाँ पर आपको मिल जाएगा Generative Workspace. तो यहाँ पर आप डायरेक्टली कोई भी इमेज जनरेट कर सकते हो अपने हिसाब से। तो मैंने लास्ट टाइम कुछ एक्सपेरिमेंट करने के लिए कुछ इमेजेस जनरेट किए थे जो कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हो, और जो जनरेशन था वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा था, मतलब डिटेल्स जो आपको देखने मिलते हैं वो काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं। तो अगर मैं फिफ्टी परसेंट पे रखूँ इसे, you can see the results are quite nice. So how does this work? तो let's try something new. So I try a dog in a sports car made of cloud, something random. यहाँ पर आपको फास्ट मोड देखने मिल जाता है। तो अगर ये फास्ट मोड ऑन हो तो आपका रिजल्ट जो है वो काफ़ी जल्दी मिलेगा, बट जो एक्यूरेसी है वो थोड़ी सी कम देखने मिलेंगी। और अगर मैं इसे ऑफ करूँ तो रिजल्ट आपको ज़्यादा बेटर देखने मिलेगा, बट जो स्पीड होगी जनरेशन की वो थोड़ी सी स्लो होगी। ओके, तो यहाँ पर ये जनरेशन स्टार्ट हो चुका है और अभी जब ये जनरेट हो रहा है तो अगर मैं चाहूँ तो यहाँ पर कुछ और भी टाइप कर सकता हूँ डायरेक्टली जनरेट करने के लिए। So this has given me some results, let's see. Okay, so this is really nice. अगर मैं कोई you know पोस्टर वगैरह बना रहा हूँ किसी ब्रांड के लिए तो इस टाइप के जो इमेजेस है वो काम आ सकता है। ये इतना अच्छा नहीं है, दिस इज़ नाइस. एंड अगर मुझे इसे कस्टमाइज़ करना है, मुझे वेरिएबल्स ऐड करने हैं तो वो भी मैं यहाँ पर ऐड कर सकता हूँ। So let's add something like big red और maybe space, something like that. Let's click on generate. तो यहाँ पर जैसा कि आप लोग देख सकते हो जनरेट ट्वेल्व इमेजेस कर रहा है क्योंकि हमने यहाँ पर वेरिएबल्स ऐड कर दिया है। So it's gonna generate four images for every variable. तो रेड कार दे दी है, यहाँ पर स्पेस के साथ, स्पेस बैकग्राउंड के साथ दिया है। But this one is really nice, I think काफ़ी यूजेबल है। This is nice. तो रिजल्ट जो है वो काफ़ी ओके मैं बोलूँगा, काफ़ी मतलब ठीक ठाक से है, बट कहीं कहीं पर ये बहुत ज़्यादा अच्छे रिजल्ट देता है। जैसे कि मैंने यहाँ पर टाइप किया था an astronaut dog in a car, तो ये जो रिजल्ट थे वो काफ़ी अच्छे थे, डिटेल्स हमें बहुत सारे देखने मिले यहाँ पर। फिर मैंने यहाँ पर डाला था dragon with a dog face, तो यहाँ पर इसने डॉग फेस को इतने अच्छे तरीके से इटरेट नहीं किया, बट यहाँ पर जैसे a dragon with a dog face in space, तो यहाँ पर ना इसने थोड़ा सा जो आगे का पोर्शन है ड्रैगन का उसे थोड़ा सा ट्राई किया था डॉग वाले शेप में रखने का। बट ओवरऑल या किसी किसी प्रॉम्प्ट में मुझे काफ़ी अच्छे रिजल्ट मिले, किसी किसी में इतने नॉट सो गुड रिजल्ट मिले। So you can experiment with this, but I think it's a great add on. अभी ये जो Generative Workspace का फीचर है ये photoshop beta में अवेलेबल है, अभी तक फाइनल वर्जन में ये नहीं आया है। So that is all for today guys. अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर देना, और मैंने और भी ऐसे photoshop ट्यूटोरियल्स बनाए हुए हैं जो कि आप अभी जाके चेकआउट कर सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। इसी के साथ मैं आप लोगों से मिलूंगा अगली वीडियो में, तब तक के लिए take care and always stay raw, stay creative, peace out.
ओ भाई साहब, नाइट ड्रेस चाहिए था भाई।